सिक्स क्लास, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे एंड अपनी स्टडी कंटिन्यू कर रहे होंगे। देखिए, अब हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक अब हम जो आज का स्टार्ट करने जा रहे हैं वो देखिए, कल तक हमने क्या किया था, हमने किया था कि डाइवर्सिटी कैसे है हमारे इंडिया में। जैसे हम क्या एग्जांपल ले रहे थे, अभी तक हमने एग्जांपल लिया था लद्दाख का, कि लद्दाख एक डेजर्टियस पार्ट है, डेजर्ट रीजन है, लेकिन फिर भी जो ट्रेड है लद्दाख में लद्दाख में पॉसिबल है। ये किसकी वजह से है? क्योंकि हमारे इंडिया का जो कल्चर है डाइवर्स है, अलग अलग टाइप के रिलीजन कल्चर यहाँ फॉलो किए जाते हैं। तो देखो, अब हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक में क्या है, देखिए, means of transportation and communication were not developed in the past. जैसे ट्रांसपोर्टेशन के साधन और कम्युनिकेशन के, ये पास्ट में तो थे नहीं, लेकिन क्या हुआ था, कुछ जो लोग होते थे remained isolated in their own regions. तो क्या था, जो लोग जहाँ पर जिनका जैसे बर्थ हो गया, जन्म हो गया, तो वो वहीं पे ही बस जाते थे। क्यों वहीं पे रहने लग जाते थे? बिकॉज़ हमारे पास तब कोई भी साधन नहीं थे, मीन्स नहीं थे ट्रांसपोर्टेशन के या फिर कम्युनिकेशन के। इस टाइप से क्या हुआ है, हमारा जो इंडिया है उसका जो कल्चर हुआ है वो डाइवर्स हो गया है, यानी कि अलग अलग टाइप का हो गया है। देन देखिए, हाउएवर, अब क्या है, इसमें कुछ टाइप की प्रैक्टिसेस भी बताई गई है। जैसे जो लोग हैं वो किस टाइप की प्रैक्टिस करते हैं, जैसे फिशिंग हो गई, एग्रीकल्चर हो गया, एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है? पशुपालन। नेक्स्ट टॉपिक देखो, however later as transportation and communication developed over time. जैसे जैसे टाइम ग्रो हुआ, टाइम बीता, तो क्या है, कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन जो फैसिलिटी है वो भी बढ़ गई। इनके कारण क्या हुआ, कई बार क्या होता था, डिज़ास्टर, कई बार है कुछ लोग कहीं अपनी जो जिस जगह पर उनका बर्थ हुआ होता है उसे वो छोड़कर नहीं जा पाते। तो क्या होता है, जो नेचुरल क्लैमिटी होती है, डिज़ास्टर होती है, इनकी वजह से उन्होंने अपना बर्थ प्लेस उनको छोड़ना पड़ता है। तो कुछ लोग कैसे अलग पार्ट्स में शिफ्ट हो गए, क्योंकि नेचुरल क्लैमिटीज़ डिज़ास्टर्स की वजह से लोग क्या है अलग अलग रीजन्स में जाकर रहने लग गए। India has also seen the coming of foreign travellers and rulers who made this land their home. अब क्या है, इंडिया ने बहुत से जो रूलर्स हैं वो अलग अलग जगह से आए हैं, जैसे कई तो फॉरेन ट्रैवलर्स हैं, कई और दूर से आए हैं, क्या करने के लिए, इंडिया में अपना कल्चर करने के लिए और इंडिया में क्या है रहना स्टार्ट करने के लिए। नेक्स्ट देखिए अब क्या है, ये जो कल्चर है धीरे धीरे इन्होंने हमें बहुत सा कंट्रीब्यूशन भी दिया है। इंडिया का जो सिस्टम है, कल्चर है, उसे बहुत ज़्यादा वंडरफुल बना दिया है। इंडिया एक ऐसा लैंड है रिलीजन्स का जहाँ हिंदुइज़्म भी फॉलो किया जाता है, ठीक है। लेकिन क्या है, हमारे इंडिया में अलग अलग टाइप के रिलीजन हैं, लेकिन फिर भी अब जैसे जैसे टाइम ग्रो हुआ है तो क्या हुआ है, ये जो हर टाइप का जो रिलीजन है उसे प्रॉपर रिस्पेक्ट मिलती है। तो उसे प्रॉपर रिस्पेक्ट क्यों मिलती है? क्योंकि India is a secular state. India क्या है, एक सेकुलर स्टेट है, यानी कि कोई भी स्टेट इंडिया में रहने वाले किसी भी पर्सन को फोर्स नहीं कर सकती किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को मानने के लिए। तो वो उस पर्सन पर डिपेंड करता है कि वो किस रिलीजन को मानेगा। Okay, despite all this diversity, इन सब चेंजेस के बाद भी where people have different religion, culture, religious backgrounds, फिर भी लोगों के क्या हैं, अलग अलग टाइप के धर्म हैं और उनका कल्चर है। In his book the discovery of India, जो जवाहरलाल नेहरू थे हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका क्या नेम था, डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इन्होंने इनमें क्या बताया था कि इंडिया क्या है, एक यूनिटी, इंडिया में एक यूनिटी है। यूनिटी चाहे इंडिया के खुद के लोगों में, जैसे इंडिया में हमने बात की कि अलग-अलग टाइप के लोग हैं, बाहर से भी आए हैं, लेकिन इंडिया क्या है, एक यूनाइटेड नेशन है, मतलब यूनिटी का देश है। मतलब इन्होंने क्या बताया है, इंडिया को एक यूनिटी इन डाइवर्सिटी, हमारे अलग-अलग टाइप के धर्म कल्चर होने के बावजूद भी हमारे लोगों में क्या है, एकता है। ठीक है, इस चैप्टर का जो लास्ट टॉपिक है वो अब हम देखते हैं, diversity its importance in our life. Diversity और डाइवर्सिटी की जो इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में कैसे इम्पैक्ट करती है हमारी लाइफ को, अब हम ये देखेंगे। ठीक है, तो डाइवर्सिटी क्या है, जैसे अब हमने बताया कि अगर हम पंजाब वाली साइड जा रहे हैं तो पंजाब में लोग क्या है, अलग टाइप का जो क्या है बोली यानी कि लैंग्वेज बोलेंगे, अलग टाइप का उनका ट्रेडिशन होगा, तो इस टाइप के क्या है डाइवर्सिटी आ जाती है। डाइवर्सिटी अब हमारी लाइफ में कैसे इम्पोर्टेंट है ये हम पढ़ेंगे। अब इसमें ना आपके बुक में सिर्फ एक मेन चीज़ दी हुई है इस टॉपिक में, वो है ये एक स्लोगन टाइप, ये स्लोगन्स दिए हुए हैं। तो ये जो स्लोगन है ना ये हमें कवर करना है, जो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ठीक है, आज के लिए आप इतना रीड कीजिए, बाकी हम कल करेंगे। ठीक है, thank you and have a nice day.